तो आज यार हम लोग करने वाले हैं आईडियल ट्रांसफॉर्मर और थ्री वाइंडिंग ट्रांसफॉर्मर लेकिन थोड़ा सा पोर्शन हमारे कल के लेक्चर का भी रहे गया था जहां मैं आपको बता रहा था इंडियूज डियमेफ तो मैंने आपको कल के लेक्चर में क्या बताया था भई पर यूनिट सिस्टम बताया था ट्रांसफॉर्मर के पूरे के पूरे कंपोनेंट्स बताया थे कंस्ट्रक्शन बताया था ट्रांसफॉर्मर का मैगनिट current बताया था, transformer में EMF निकल वाया था, EMF के बारे में बताया था, lagging होता है या leading होता है, कैसे पता चलता है, EMF flux को lag करेगा या lead करेगा, तो एक बार आप लोग मुझे बता दीजिए, जितना हम लोगों ने कल तक cover किया था, वो सभी लोगों को clear है या नहीं है, फटा-फट से एक बार बोल दीजिए भई, जितना हम लोगों ने कल तक cover किया, is it clear to everyone, come on everybody, is it clear to everyone, चलो, और फटा-फट से attendance mark कर दो भई, अपना like करके वीडियो को attendance mark कर दीजिए, चलिए, तो आज भी हम लोग बिटा एकदम basic concept सीखेंगे, ठीक है, कोई ऐसे मैं advanced concept खास आपको नहीं करा आने वाला हो, एकदम basic चीज़े करेंगे, basic question करेंगे, आपका concept आपका fundamental build-up करेंगे, बट इससे पहले मैं बता दूँ, अगर कोई भी बच्चा gate 24 की तयारी कर रहा है, तो उसके लिए amazing opportunity and academy पे to save up to 52%, यहाँ पे आपको क्या है न, बिटा, 12 months पे 3 months extra मिल रहे है, 15 पे भी 3 months एक्स्ट्रा मिल रहे है, in plus and iconic, और साथ ही साथ prices को भी बिटा, बहुत गजब तरीके से reduce किया है, यहाँ पे आपको 12 plus 3 months सिर्फ मिल रहा है, 27, 486 में, 15 plus 3 months मिल रहा है, 30, 70, 7, 99 में, आपको क्या करना है, फटा, फट से unacademy app पे जाके enroll करना है, using code अंकित ESE, simple है, काफी simple process ह ठीक है, तो शुरू करें आज का discussion, ready हैं भई सभी लोग, जल्दी से बता दीजे, are you guys ready or not, come on everyone, सभी लोग तैयारी से आएं हैं, एकदम must तरीके से mood बना के, एकदम जोश में, एकदम जोश रहना चाहिए, energy रहनी चाहिए, ठीक है, पता नहीं लगना चाहिए, class का time कब नि no load पे बात करते हैं, no load का मतलब यह होता है बिटा, कि जो secondary winding है transformer की, उसको ना मैंने open रखा है, यानि उसमें कोई current exist नहीं कर रहा, ठीक है, तो हम क्या जानते हैं, देखो जब transformer में कोई current नहीं भी exist करता, तब भी primary winding से, एक current आता है, source से primary winding के अंदर, जो की flux बनाने के काम मे आता है, जो current flux बनाने के काम में आता है, उसको हम कहते है, magnetizing current, क्योंकि वो core को as a magnet behave करा रहा है, core के अंदर, magnetic field set up कर रहा है, तो that is your magnetizing current, लेकिन बिटा, यह जो flux है, यह जो flux बन रहा है core में, that is alternating in nature, और alternating होने के कारण, इस से आते हिस्टरिस और eddy current loss, अब बिटा, यह जो losses होते हैं, losses are always real power, क्योंकि losses वो होते हैं, जो heat में convert हो गए, अगर कोई भी power heat में convert हो रही है, या एक form से दूसरी form में convert हो रही है, that is always a real power, बात को समझेंगे, real power हमेशा वो power होती है, which can be converted from one form to the other, तो मैंने क्या बताया, कि सबसे पहले supply से एक current आया, primary winding में, जो की flux बनाने के काम में आया, अब यह flux था हमारा का alternating, जिसके कारण transformer में losses आने लगे, hysteresis, और eddy current loss, loss होती है, real power, तो यह जो real power dissipate हो रही है, यह आ कहां से रही है, जो power waste हो रही है, वो कहां से आ रही होगी source से, power आने का तो एक ही रास्ता है ना, source से, तो इसी कारण से हम कहते है, source से एक नहीं, दो current आएंगे, एक आएगा magnetizing component, जो की बनाएगा flux, और एक आएगा core loss component, जो की supply करेगा, core losses को, core losses का मतलब हुआ, यहाँ पे बिटा, दो loss, hysteresis loss, and eddy current loss, hysteresis loss, and eddy current loss, बात चमक रही है, बताओ, ऐसा मत सोचना, दो अलग-अलग current आएंगे, basically current एक ही आएगा बिटा, source से, उसको हम दो पार्ट में तोड रहे हैं, हम कह रहे हैं, इसका एक हिस्सा तो flux बनाने के काम में आ रहा है, और एक हिस्सा real power को contribute कर रहा है, to supply the losses occurring in the transformer, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे हो क्या रहा है, मैं आपको transformer भी draw करके बताता हूँ, जैसे देखो, यह मेरा एक transformer है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है बिटा, कि इस transformer को ना हमने no load पे रखा हुआ है, कैसे रखा है transformer को no load पे, no load का मतलब है, इसकी जो secondary winding है उस पे मैंने कोई load connect करा नहीं है, यानि secondary current है zero, यहाँ zero ampere का current है, लेकिन पता है क्या, कि primary side पे आपने एक source लगाया हुआ है, यह source कैसा आपने लगाया है, अब हम क्या बोल रहे हैं, देखो जब कभी भी secondary पे कोई source, secondary पे कोई load नहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ पे primary से, source से एक current आएगा, that is I0, यह I0 कहलाता है, no load current, यह क्या कहलाता है भई, no load current, because there is no load connected on the transformer, अब यहाँ पे phasor diagram में देखिए क्या होता है, सबसे पहले बात होती है बिटा, flux की, ठीक है, यह जो flux होता है, इसके same phase में आता है आपका I mu, क्या कौन सा current आता है भई, I mu, I mu वो current है जो flux बनाने के काम में आता है, ठीक है, अब हम लोग क्या कहते हैं, कि flux से EMF 90 degree lag करता है, अब primary और secondary के जो EMF होते हैं बिटा, वो same phase में लाई करते हैं, क्योंकि they are directly related by turns ratio, simple सी बात है, जैसे minus E2, और minus, sorry, minus E2 कह रहा हूँ, E2 और E1, Sir, E1 छोटा क्यों बनाया, मैंने यह मान लिया, N1 less than N2, ठीक है, मैंने यहाँ पे क्या मान लिया, assumed N1 less than N2, इसलिए E1 less than E2 हुआ, बट दोनों के दोनों same phase में आ रहे हैं, और मैं यहाँ पे क्या बूल रहा हूँ, Induced EMF, lags, flux by 90 degree, lagging का मतलब होता है, बिटा, 90 degree clockwise, lagging का मतलब है, 90 degree clockwise, अब क्या होता है न, बिटा, यहाँ पे, हम जो supply voltage दिखाते हैं, उसको minus E1 करके लिखते हैं, क्यों, क्यों Sir, V1 को हम लोग directly E1 क्यों नहीं लिखते हैं, क्योंकि, बिटा, मुझे न, lens law दिखाना होता है, ठीक है, मैं ऐसा लिखता हूँ, V1 is minus E1 for lens law, Sir, minus E1 से lens law कैसे, देखो, आपको पता है, Induced EMF opposes the cause of induction, तो cause of induction है, यहाँ पे यह जो source है, V1, यह जो source है, V1, इसके कारण EMF आ रहा है, और EMF का काम है, इस voltage को oppose करना, अगर मेरे भाई voltage को oppose करना है, तो आप क्या दिखा दीजिए, आप opposite एक arrow दिखा दो, minus E1 का, actually तो KVL से देखोगे, तो V1, E1 बराबर है, बट आप opposite दिखा रहे हो, सिर्फ और सिर्फ क्या पता करने के लिए, क्या शो करना चाहते हो, कि भाई हमारा जो EMF है, वो voltage को oppose कर रहा है, ठीके, अब मैंने आपको क्या बताया, बिटा, कि no load current के दो component होते हैं, एक Iμew होता है, वो तो देखो, supply voltage से 90 degree lag कर रहा है, यह आपका supply voltage से 90 degree lag कर रहा है, है ना, यानि कि Iμew के अंदर कौन सी power की बात करोगे, जब current और voltage में 90 degree angle होता है, तो that current contributes to the reactive power, जब current voltage में 90 degree angle होता है, तो it contributes to the reactive power, इसलिए बोल देते हैं, transformer या किसी भी मशीन में flux बनाने में जिस power का use होता है, that is the reactive power, क्योंकि बिटा, flux बनाने में जो current use हो रहा है, वो voltage से 90 degree lag कर रहा है, इसका मतलब है, वहाँ पे reactive power involved है, नहीं तो आप ऐसा सोच लो, flux बनाने में inductor का use होगा, और inductor में कौन सी power define की जाती है, that is the reactive power, लेकिन हमने क्या बोला, एक current और है, IW, जो की losses supply कर रहा है, और losses होता है, real power, अगर real power की बात आपने करनी है बिटा, तो आप यहाँ पे दिखाईए, current के same phase में, sorry, voltage के same phase में current, voltage और current में अगर 0 degree का shift होगा, तो यहाँ पे आएगी real power, cos phi होती है न, cos phi होती है, तो देखो, एक current real power contribute कर रहा है, और एक reactive power, लेकिन यह जो IME होता है न, यह काफी बड़ा होता है, IW से, यह जो IME होता है, this is bigger than IW, अब यह जो दो current आ गए, बिटा, IME और IW, इन दोनों का जो sum है, that is called as I0, तो supply से जो current आ रहा है न, वो basically दोनों का sum आ रहा है, आप समझ रहे हो बात को, तो यह देखो, यह जो red वाला arrow मैंने बनाया, this is I0, और यह जितना current supply से lag करेगा, this is phi0, यह phi0 जो होता है न, यह 70 से 75 degree के करीब होता है, और यह जो cos phi0 होता है, this is called as the no load power factor, और यह value होती है, 0.2 से 0.3, ठीक है, बहुत छोटा power factor, यानि कि no load पे power factor कम होने का मतलब है, reactive power dominating है, और वो तो होगी भी, क्योंकि बिटा, reactive power वाला current dominate कर रहा है न, I mu अगर dominate करेगा, तो obviously reactive power will dominate the real power, तो मुझे बताओ, यहां तक अगर किसी को कोई doubt है, स्रिष्टी कह रही है, सर, magnetizing current कैसे important है, बिटा, magnetizing current वो है, जिसके कारण transformer में flux बन रहा है, अगर flux ही नहीं बनता स्रिष्टी, तो transformer work कैसे करेगा, ठीक है, clear हुआ भई, बताइए सभी लोग एक बार, आगे चला जाए, अब देखो यार, हमें क्या पता है, कि अगर हम circuit बनाने पे आएं, है न, तो हमने ये देखा, कि primary में जो supply लगी है न, उससे current दो पार्ट में divide हो रहा है, एक जो की 90 degree lag कर रहा है, और एक जो voltage के same phase में है, अब बात को समझिएगा, voltage के same phase में current आने का मतलब होता है, resistance, और voltage से current 90 degree lag ओने का मतलब होता है, इंडक्टेंस, ठीक है, तो मुझे दो current दिखाने है बिटा, primary में, one in same phase as the voltage, one lagging the voltage by 90 degree, अब दो current दिखाने है, इसलिए आप parallel दिखाईए, क्योंकि series में क्या होता, current एक ही होता, लेकिन voltage दो होती, यहाँ पे क्या है, voltage एक ही है V1, लेकिन दो currents हैं उससे बनने वाले, one is RC, other is XM, तो RC में जो resistance में current जा रहा है, that is IW, XM में जो जा रहा है, that is Iμ, RC यह जो होता है न बिटा, RC is called as the core loss resistance, क्या कहलाता है, core loss resistance, यह न hypothetical resistance है, यह क्या है, this is hypothetical, ऐसा कोई resistance होता नहीं है, बस इतनी सी बात है कि core के अंदर कुछ losses आ रहे हैं, तो उसको एक resistance से show कर दिया, तो it represents your core loss, ठीक है बई, core में loss तो hysteresis और eddy current थे न, तो it represents your core loss, XM actually एक inductance होती है, which is mutual inductance, XM is given by mutual inductance, जब दो coil एक core पे बांधी गई है, तो उनके बीच में एक mutual inductance तो हो गई न, तो XM आपका mutual inductance से आता है मेरे भाई, लेकिन RC hypothetical है, अब यह IW और Iμू का जो total sum है न, वो है I0, तो यहाँ supply से current आ रहा है I0, तो मुझे बताओ, यह circuit clear हुआ, मोहन भाई, अभी मैं harmonics के बारे में कोई बात नहीं करूँगा, ऐसे random doubt पूछोगे, उस पे चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि बाकी लोग भी disturb हो जाते हैं, जब harmonics पढ़ाऊंगा transformer के अंदर तब बात करना, बात clear हो गई, चलिए, अब देखो इसी transformer में अगर हम load लगा दे तब क्या होगा, अगर इसी transformer में load लगा दे तब क्या होगा, load लगाते ही बिटा secondary winding में voltage तो पैदा होई रही थी, अब उसमें current भी आने लग जाएगा, अब यह जो secondary winding का current है, यह lens law के अनुसार एक flux पैदा करेगा, और यह flux अपोस करेगा primary के flux को, ठीक है, यह flux अपोस करेगा primary के flux को, देख रहे हो, स्पैम करने आ गए भाई, काहे मेरे session को स्पैम करते हो बंधू, यहां हम और बच्चे आपस में मिल करके, अच्छे से पढ़ाई कर ले रहे हैं, बरदाश्त नहीं हो रहा है क्या भाई, बताओ, बताओ भाई, यहां तक बात क्लियर है, तो देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, secondary side में एक voltage तो पैदा हो ही रही है, अब इस voltage से current भी पैदा होने लगेगा, due to the load, अरे मेरे भाई, प्लीज स्पैम मत करो, देखो मेरे से तुम से एक छोटी से request है, प्लीज मेरे session को स्पैम मत करो, मेरे साथ जितने भी बच्चे हैं, उनको मैं पढ़ाना चाहता हूँ, मुझे पढ़ा लेने, दो जो topic मैं आज cover करने आया हूँ, उसको cover कर लेने दो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे बहुत sincerely पढ़ते हैं, तुम्हें यह सब जो बकर पेलनी हैं, यह कहीं और जाके पेलो, प्लीज, दूसरे channel पे, हाँ जी, अब सुनो ध्यान से, मैं क्या बोल रहा था, हाँ, जब हमने secondary पे load लगाया, तो secondary में current आने लगा, और lens law के अनुसार, ठीक है, lens law के अनुसार, यह current है, इससे जो flux बना, यह primary के flux को oppose करेगा, अब भई primary के flux को oppose करेगा, तो primary के flux को नहीं, घटाने की कोशिश कर रहा है, यह क्या कर रहा है, यह primary के flux को घटाने की कोशिश कर रहा है, अगर बिटा, यह primary के flux को घटाने की कोशिश करेगा, कल मैंने आपको बताया था, जब तक आपका voltage और frequency fix है, flux नहीं बदल सकता, ठीक है, जितना तू मुझे घटाने की कोशिश करेगा भाई मैं उतना ही बढ़ा भी लूँगा फलक्स तेरा असर नहीं आने दूँगा लाइफ में भी ऐसा ही होना चाहिए है जब आपने एक द्रिड संकल्प कर लिया है ना आपको गेट रांग चाहिए आपको सफलता चाहिए तो बहुत सारी अर्चने आएंगी बहुत सारे लोग अपोस करेंगे जैसे अभी देखो ये गनेश आके कर रहा है तो ऐसे बहुत सारे लोग आपके रास्ते में आपस्टेकल बनेंगे लेकिन जितना वो एफर्ट मारें आपको रोकने में आप अपना एफर्ट उतना ही इंक्रीज कर लेना ताकि आपका जो नेट एफर्ट है वो आपको आगे ही आगे ले जाता रहे तो दुनिया जितनी रोकने की कोशिश करेगी उतना ही हम एफर्ट जादा करेंगे उतना ही जादा हम input देंगे तो यानि कि जब-जब secondary में load current flow होगा तो primary कहेगी भाई साथ source से और current मुझे चाहिए मुझे और input चाहिए ताकि इसको भी मैं cancel कर पाऊं ठीक है इसको भी मैं cancel कर पाऊं बात समझ रहे हैं बात समझ रहे हैं भाई तो एक तो reason ये हुआ दूसरा reason एक और समझो बिटा जब आपने secondary पे load लगा दिया जब आपने secondary पे मेरे भाई load लगा दिया तो load कुछ power तो draw करेगा obviously करेगा correct अब ये power कहां से आए आपने बोला hysteresis और eddy current losses जो हो रहे हैं वो तो source ने supply कर दिया iw से जो flux बनाने में reactive power चाहिए थी वो source ने supply कर दिया imu से अरे तो भाईया जो load power ले रहा है real और reactive वो कौन देगा वो भी तो source देगा तो आप इस तरह से भी सोच सकते हो जितनी power load consume करेगा corresponding power source से आने चाहिए और corresponding power source से आने के लिए भाई आपको क्या चाहिए आपको क्या चाहिए आपको एक extra current चाहिए यानि अब transformer में दो नहीं तीन current आएंगे supply से imu flux बनाने के लिए iw core losses के लिए और एक तीसरा current जो की secondary वाले flux को cancel करेगा cancel करेगा बताए बात बात क्लियर हो गई भाई बताए जल्दी से इतनी बात क्लियर हो गई जल्दी से बताओ feel आया या नहीं आया दो reason मैंने बताए flux को constant रखना है तो secondary के effort को काटना होगा secondary जो load में power absorb कर रही है वो supply से लाना होगा इन दोनों कारणों से एक ही तो देखो यहां पे क्या होता है न देखो source से जो extra current आ रहा है उसको हम i1- लिख देते हैं और हम ऐसा बोलते हैं कि n1 i1- is n2 i2 यानि कि load component of primary mmf load component of primary mmf cancels secondary mmf ठीक है तो यहां पे एक extra आ गया है i1- अरे मेरे भाई क्यों please परिशान कर रही हो मैंने तुम्हें जो है न जब से बहुत देर हो गई अब इस चीज के लिए टोकते वे अब तुम बोल रहे हो तुमने कहीं और join कर लिया है तुमने इसलिए join कर लिया है कि सस्ता मिल रहा था अब वहाँ जो teacher पढ़ा रहा है तुमको मजा नहीं आ रहा है एक छोटी सी बात सोचके देखना भाई जब सस्ता मिल रहा था तो expect क्या किये थे सीधी सी बात है कोई भी जितनी भी cost के अंदर आपको course देगा उसी accordingly teacher लगाएगा अब obvious सी बात है न फिर वो चीज़ तो तुम्हें compromise करनी ही पढ़ेगी मैं तो यहाँ पे फिर भी आप लोग को free पढ़ा रहा हूं मैं तो नहीं कहा रहा है इस चीज़ का कोई charge देना है crash course करा रहा हूं comprehensive course करा रहा हूं तो यहाँ पे पढ़ लो इसको semi ideal क्यों बोलते हैं देखो यह कभी भी पूरी तरह से ideal तो है नहीं इसके अंदर IW की बात हो रही है IMEU की बात हो रही है नहीं ideal तो नहीं है बट पूरी तरह से यह पूरी तरह से non ideal भी नहीं है क्योंकि अभी मैंने winding resistance की बात नहीं की मैंने leakage की बात नहीं की यानि पूरी तरह से practical भी नहीं हुआ और पूरी तरह से ideal भी नहीं हुआ तो बीच में लटक गए तो semi ideal हो गया ठीक है चलो अब देखे इसका phaser diagram देखे देखो क्या होता है एक काम करते हैं भाई बट यार यहां पे ना वो feature नहीं है unacademy app पे न copy paste का feature बहुत ही बढ़िया यार यहां सारी चीजे ना zero से बनानी पड़ती है वहां पे क्या होता है मैं सीधे copy करके उठा लाता हूं figure आज की date में unacademy app पे जो teaching के लिए features है ना उतलब मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ personally मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है आज कल पढ़ाने में न प्लस पे इतने सही features दे रखे हैं पहल तो मैं audio feature से काफी impressed था जब से copy paste वाला feature आ गया ना तो बड़ा मज़ा आने लगा यार डाइग्राम वाइग्राम फेजर बनाना इतना easy हो गया है कहने को नी तो बेटा फिर रख रहो ना emotions में मेरे भाई emotion से या आएगी rank मैंनत से थोड़ी आती है आज कल मुझे क्यों परिशान कर रहे हो बताओ मैं तो तुमसे नहीं कह रहा कि an academy join करो फलाना institute join करो enjoy करो life ठीक है यह i1 e2 आ गए अब मैंने क्या बताया था पिटा even से opposite बनाओगे v1 एक तरह से minus even बनाओगे ठीक है minus even बनाओगे तो यह हो गया v1 अब इसके same phase में आ जाएगा iw iw आ जाएगा भई अब यहाँ पे iw और imu के addition से क्या आ जाएगा किसी और रंग से बनालते चलो इससे बनालते बहुत दिन होगा इसको use किया थोड़ा था यह आ जाएगा i naught ठीक है नजर आ रहा है ना सबको बढ़िया से अब मैं क्या कहता हूँ मैंने secondary पे जो load लगाया secondary पे जो load लगाया वो load lagging मान लो ठीक है secondary पे जो load लगाया उसको lagging मान लो अगर lagging मान लो बंधू तो वो जो load का current आएगा ना वो e2 से थोड़ा lagging आ जाएगा यह जेखो lagging आ गया ना अब मैं क्या बोल रहा हूँ primary में जो इसके corresponding current आएगा उसका काम यह हुगा इसके MMF को काटना उसका काम क्या है इसे compensate करना अगर वो इसको compensate करना चाहता है तो मैं उसका phaser इससे opposite दिखाऊंगा तो भई मैं उसका phaser इससे opposite दिखाऊंगा तो देखो इससे थोड़ा लंबा बना ले ना सर लंबा क्यों बना रहे हूँ क्योंकि बेटा even आपने छोटा दिखाया even आपने छोटा दिखाया even अगर आपने मेरे बच्चों छोटा दिखाया यानि उसका current बड़ा होना चाहिए तो इससे बड़ा बनाया अब i1 डैश और i0 दोनों के दोनों मिल करके बिटा आपके supply से ही आ रहे होंगे तो i1 डैश में आप i0 को जोड लीजिए देखना सही बन रहा है के नहीं सही दिख रहा है ना चलो approximate तो ठीक ही है यह जो current आया now this is i1 ठीक है यह बात clear हो गई तो अब primary में आपके तीन current आ रहे है basically i1 डैश, iw और iμ ठीक है जी अब देखिए यह लोड है अब यहाँ पे देखिएगा बच्चो यह वाला current i1 डैश है जो की load के corresponding है देखो ऐसे दिखा देते हैं पता है मैं तुमको एक चीज़ बताओ बिटा क्या होता है ना जब voltage secondary में जो जाती है वो primary से जाती है मतलब voltage हमेशा जब primary में अपलाई करते हो उसके कारण secondary में induce होती है और primary में जो current है ना i1 डैश यह तब आता है जब secondary में current होता है यानि voltage का जो induction है वो तो always primary से secondary है voltage का जो induction है that is always from primary to secondary और जो current का induction है वो है आपका secondary से primary और बेटा अगर कोई doubt आ रहा है तो थोड़ा सा थम जाओ मतलब मैं यह थोड़ी सारा कुछ पढ़ाना लिखाना छोड़के पहले doubt ही answer कर दूँ बताओ थोड़ा सबर कर लो doubt भी answer करेंगे hysteresis loss तो flux से ही होगा और flux magnetizing current से होगा तो hysteresis loss के लिए दूसरा current क्यों लिया देखो बात आपकी एकदम सही है बिटा hysteresis loss flux से होगा और flux बनाने वाला कौन सा current है? magnetizing current लेकिन magnetizing current क्योंकि voltage से 90 degree lag कर रहा है तो it is not representing the real power तो इसलिए real power के लिए एक extra current मैंने लिया IW अब मैं क्या कह सकता हूँ कि source से जो current आ रहा था वो था I0 I0 से ही flux भी बन रहा था और I0 से ही आपके losses भी आ रहे थे बात समझाई जो होती? यह Imu तो पिटा reactive power दे रहा है ना reactive power में losses तो नहीं आए और IW सिर्फ real power दे रहा है यानि यह दोनों में कोई भी पूरी picture बता ही नहीं रहा है तो मैंने बोला दोनों जुड़के जो बना I0 अब यह पूरी picture बता रहा है no load current ही flux बनाने के लिए भी जिम्मेदार है और उस flux से आने वाले losses के लिए भी जिम्मेदार है बात clear हो गई? बात clear है भई? चलिए सब को यह phaser diagram वगएरा मस तरीके से clear है ना एकदम और थोड़ा सा doubt आता है तो भईया लोग सबर कर लिया करें आप लोग सारे doubts answer किये जाएंगे सारी चीज़े clear होंगी भई इस बार यह जो मैं crash course ले रहा हूँ देखो इससे पहले उमीद batch में लिया था वो थोड़ा concise है इसको थोड़ा और comprehensive बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि जिन बच्चों का base कमजोर है वो लोग भी follow कर पाएं चिंता मत करो जितनी मेहनत करनी पड़ेगी जितना time देना पड़ेगा दूँगा लेकिन आप लोग का machine अच्छा ही करके जाऊँगा अब देखो अगर transformer में winding resistance लगा दिया जाए winding resistance का क्या logic है सर देखो क्या होता है बिटा जो भी हमारी coil होती है transformer की that is made up of copper अब अगर ये copper से बनीवी तार है तो obviously इसके अंदर कुछ ना कुछ resistance जरूर होगा मानते हो सभी लो अब बिटा ये resistance होगा तो ये voltage का drop भी कराएगा तो हम क्या करते है ना ही resistance series में दिखा देते हैं सर सिरीज में क्यों क्यों क्योंकि बिटा इस resistance में वही तो current जाएगा जो wire में जा रहा है wire खुद resistance है तो जो wire का current है वही resistance का current है इसलिए इसको किसमें दिखाया गया series में ये losses भी कराएगा omic loss i square r और ये voltage drop भी कराएगा तो यहाँ पे देखिए voltage drop मैंने डाल दिया एक i1 r1 और इधर secondary में डाल दिया एक i2 r2 ठीक है मैंने voltage drop डाल दिया एक i1 r1 और एक आपका बिटा i2 r2 बात समझ में आ रही है अब देखो क्या होता है अगर हम बात करें copper loss की copper loss क्या होता है न ये जो resistance है इसमें आने वाला loss sir copper loss क्यों बोल रहे है क्योंकि बेटा winding copper से बनी है तो copper की winding में जो भी losses आ रहे है that is set to be copper loss तो copper loss को आप क्या बोलोगे i1 square r1 plus i2 square r2 ठीक है ये हो गया मैंने दोनों तरफ के losses को add कर लिया एक तरफ i1 current था एक तरफ i2 था ठीक है अब बिटा अगर मैं ignore कर रहा हूं अगर मैं ignore कर रहा हूं i0 तो मैं ये कह सकता हूं कि i1 n1 i1 इसी को mmf balancing भी कहते है कि primary और secondary के mmf बराबर है ताकि net mmf आपका zero हो जाए समझ रहे हैं i0 को ignore क्यों किया वरना n1 i1 dash लिखते न यार अभी मैंने compensation effect में कौन सा current यूज किया था i1 dash लेकिन मुझे losses में कौन सा करना है i1 तो मैं बोल रहा हूं i1 और i1 dash बहुत करीब करीब है क्या होता है न ये जो i0 होता है बिटा i0 is approximately 4 to 6 percent of full load current तो it is very small जिसके अंदर की iw जो होता है वो 1 से 2 percent होता है iw मतलब बहुत ही छोटा होता है और जो i mu होता है वो 3 से 5 percent तक होता है तो इतना जो छोटा current है न उसको ignore कर दिया ताकि i1 i2 में directly हम लोग relation लिख सके क्या i1 के जगे i0 लिख दिये कहां पर ignore ही तो क्या i0 ठीक है अब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर i2 को आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो n1 by n2 i1 अगर यहां पर put करोगे बिटा तो copper loss क्या हो गया i1 तो common हा जाएगा न i1 square r1 plus r2 r2 के साथ एक n1 by n2 का square बन गया क्योंकि i2 का square था न तो यह term square में आ गई और आप अगर चाहो तो आप यह भी लिख सकते हो तो i2 is n1 तो आप चाहते न तो इसको पूरे को i2 में भी निप्टा सकते थे इसका मतलब होता है कि आपने resistance पूरा का पूरा एक तरफ रेफर कर लिया मतलब क्योंकि current एक ही ले रहे हो न या तो current primary का ले रहे हो या तो current secondary का ले रहे हो दोनों current तो ले नहीं रहो equivalent circuit में I1 यह तो I1 ही है और कहां पे यहां पे भी सही यह I0 ही तो आ रहा था अभी तो no load था ना अभी यहां पे तो 0 ampere था ना तो यहां पे भी 0 ampere था तो I1 और I0 बराबर तो थे भई I1 ही होगा बेटा जो भी transformer current draw कर रहा है वो तो हमेशा I1 होगा अब उसमें देखना पड़ेगा प्रकर आप I0 ignore कर सकते हो या नी ignore कर सकते हो तो I1 और I1 डैश बात एक ही है बाकि transformer जो supply से current लेता है that is always I1 अब no load पे वही I1 I0 हो जाता है अब यहां पे बेटा क्या होता है ना यहां पे हम यह कहते हैं R01 is equivalent resistance referred to primary अगर आप पूरा resistance प्राइमरी में ले आए ना तो वो आपका R01 होता है जिसकी value होती है R01 प्लस R2 इंटो N1 बाइ N2 का square और R02 होता है equivalent resistance referred to secondary तो R2 तो secondary पे था आप R1 को secondary ले गए तो यह हो गया तो आप चाहो तो losses एक ही तरफ से निकाल लो और आप चाहो तो losses दोनों तरफ के निकाल के add कर दो आपकी इच्छ है losses दोनों तरह से निकाले जा सकते है तो copper loss का concept clear है बाकी मैं ज़्यादा बाते copper loss की तब करूँगा जब मैं losses के बारे में बात करूँगा रुपेश ये वाला course थोड़ा ज़्यादा slow है ज़्यादा basic से as compared to उमीद crash course ठीक है अब देखो इससे पहले मैं leakage flux पे जाऊँ मैं आपको इसका भी phaser समझाता हूँ सबसे पहले देखो हमने बनाया यहाँ पे phi ठीक है phi के same phase में आता है i mu आप सभी लोग अच्छे से जानते हूँ ठीक है i mu से 90 degree lagging आता है e1 और e2 e1 से opposite एक phaser बनाते है minus e1 थोड़ा छोटा बना लेते है ठीक है minus e1 अब e1 minus e1 के same phase में मैं बनाता हूँ i w i mu और i w को जोड़ करके बनता है i naught देख रहो एक एक कदम आगे बढ़ते जा रहे हैं हम लोग practical transformer की तरफ तो ये आगया हमारे पास i naught अब हम secondary पे जो load लगाए होते हैं वो होता है lagging ये lag कर रहे हैं भाई साब अब इसका opposite phaser हम बनाते हैं primary current का i1 dash का opposite क्यों बनाते हैं to satisfy lens law अब i1 dash में बेटा हम लोग i naught को add कर देते हैं देख रहे हो must कभी कभी तो मुझे खुदी ये लगने लगता है यार मानना पड़ेगा technology का use तीक है ये i1 dash में i naught add कर लिया अब यहां से क्या बन जाता है भाई आपके पास i1 देखरो क्या must phaser diagram आ रहा है i1 आ गया अब मुझे voltage drop लेने हैं बिटा किसके कारण resistance के कारण तो एक है i1 r1 और एक है i2 r2 एक है i1 r1 और एक है i2 r2 v1 e1 प्लस i1 r1 होना चाहिए rather than minus e1 प्लस i1 r1 बिल्कुल सही बात है वर्तिका सिर्फ phaser में बिटा हम ऐसा लिख रहे है minus e1 प्लस i1 r1 to show that induced dmf opposes the supply voltage practically जब आप question करोगे जब आप kvl लिखोगे it will always be e1 plus i1 r1 अब देखो यह जो i1 r1 वाला phaser है न बिटा यह i1 के same phase में आप लोगे ऐसे छोटा सा लिया आपने और इसको यहाँ पे e1 में minus e1 में add कर दोगे ठीक है ऐसे ही आप i2 r2 का एक phaser लोगे i2 के same phase में और फिर आप इसको उठा के e2 में add कर दोगे e2 में से तो बलकि basically subtract करना है तो subtract कर दोगे ऐसे तो अब यहाँ से जो resultant phaser आपका बनेगा न बिटा यह देखो यह बनेगा v1 ठीक है और इधर से जो बनेगा that will be v2 तो इस type से हमने winding के resistance को भी consider कर लिया ठीक है इस type से हमने winding के resistance को भी include कर लिया अब आप लोग को याद है कल मैंने आपको बताया था transformer में एक होता है leakage flux leakage flux कौम सा होता है बिटा जो एक ही winding को link करता है और दूसरी winding तक नहीं जाता कैसे क्योंकि यह air से अपना path पूरा कर लेता है मैं आपको draw करके दिखाता हूँ और ऐसा ना दोनों winding पे होगा देखो मैं आपको बना के दिखाता हूँ पूरा आपको जादा अच्छे समझाएगा जैसे मान लो इसमें current है ऐसे i2 इधर है i1 अब देखो जो primary winding है ना पिटा आपकी जो primary winding है ठीक है primary winding जो है उसका flux कैसा बनेगा upwards बनेगा upwards बनेगा तो देखो उसका flux ऐसे आ जाएगा clockwise यह primary winding का mutual flux है कौन सा flux है यह यह है 5m1 primary का mutual क्योंकि यह दोनों winding से पास हो रहा है साथ ही साथ बिटा क्या होगा ना primary से एक और flux बनेगा आपका ठीक है यह flux कैसा होगा यह भी जाएगा उपर ही लेकिन ऐसे करके air से अपना रास्ता पूरा कर लेगा गया देखो उपर ही लेकिन air से रास्ता पूरा कर लिया दिस इस 5L1 लूप तो पूरी हो गई ना लूप होनी चाहिए that is leakage ठीक है अब secondary का जो flux बनेगा बिटा वो भी उपर की तरफ बनेगा तो secondary का flux अगर मैं बनाता हूँ देखना ये secondary का mutual हो गया प्राइमरी से अपोजट साथ साथ secondary का भी जो flux है कुछ flux आपका ऐसे air से अपना रास्ता पूरा कर लेगा है ना तो ये जो flux होता है ना ये leakage flux होता है अब किसी भी winding का जो total flux होता है बिटा that is sum of the leakage and the mutual flux जैसे अगर कोई भी winding का flux है ना that is sum of the mutual and the leakage flux तो जब आप EMF की बात करते हो minus nd phi by dt तो एक तो minus nd phi m by dt की बात होती है और साथ साथ ना एक leakage का EMF भी आता है ये जो है ना leakage EMF है जो की minus sign के कारण leakage flux से lag करेगा by 90 degree lags leakage flux by 90 degree बात चमकी बताओ ये leakage flux को 90 degree lag करेगा तो अभी तक देखो जो फेजर में आप ये flux बना रहे थे ना ये कौन सा flux था बिटा ये flux था आपका mutual flux अभी तक आपने leakage लिया ही नहीं था तो mutual flux ही total flux हो रहा था लेकिन अब जब आप leakage लोगे तो आपको 2 EMF लेने पड़ेंगे एक जो mutual flux के कारण आ रहा है और एक जो leakage flux के कारण आएगा बात समझ में आ रही है सबको जल्दी बताएंगे बात सबको clear हो रही है अच्छे से तो देखो मैं आपको दिखाता हूँ तो देखो ये वाला जो flux है mutual flux हो गया बिटा अब side by side आपना एक flux ऐसे भी दिखाते हो in same phase as the current क्योंकि current लीकेज flux को जनम दे रहा है i1 के same phase में phi l1 और i2 के same phase में phi l2 ठीक है i1 के same phase में phi l1 और i2 के same phase में phi l2 अब phi l1 से बिटा 90 degree lagging होगा e l1 e l1 जो है न phi l1 से 90 degree lagging होगा lags phi l1 by 90 degree 90 degree clockwise लिया है न मैंने lagging के चक्कर में और ऐसी i2 से 90 degree lagging होगा e l2 यहां से देखो 90 degree lagging समझे तो इस तरह से leakage e mfb आ जाएगा leakage flux क्यों आया नवीन देखो जब flux बनाया एक winding ने तो बिटा उस flux के पास दो choices थी या तो वो core में रह जाता अराम से core से अपना रास्ता पूरा करता या वो air से कर लेता अब ऐसा सोचो कि दो reluctance हैं आपके सामने एक है core की reluctance एक है air की reluctance obviously core का reluctance काफी कम होगा क्योंकि core का permeability बहुत ज़्यादा होता है राइट कोर का reluctance बहुत कम होगा क्योंकि core का permeability बहुत ज़्यादा होता है अब आप ऐसा सोचो एक analogy में आपको देता हूँ मानलो आपके पास 10 ampere का current है और दो resistance लगे हैं parallel में यानि current के पास दो रास्ते हैं एक रास्ते का resistance है 1 ohm और एक रास्ते का resistance है 100 ohm तो नवीन मुझे ये बताओ कि current कौन से रास्ते से जाएगा current आपके पास 10 ampere का है उसके सामने दो रास्ते हैं एक रास्ते का resistance है 1 ohm और एक का है 100 ohm तो current कौन सा रास्ता पकड़ेगा बताइए which path will it take low resistance नहीं वो दोनों रास्ते से जाएगा लेकिन जादा current जाएगा आपका 1 ohm से जादा current पूरा current नहीं कभी भी ऐसा नहीं होता कि पूरा का पूरा current 1 ohm से चला जाए maximum current 1 ohm से जाएगा 100 ohm से बहुत कम जाएगा as per the current division rule ऐसी बिटा air की reluctance तो जादा थी लेकिन क्या उससे जाने वाला flux zero हो जाएगा नहीं थोड़ा सा flux air से पास होगा जादा तर flux कम reluctance वाला path पकड़ेगा यानी core वाला यानी total flux का जादा तर हिस्सा core से जाएगा और थोड़ा सा हिस्सा air से जाएगा जो थोड़ा सा हिस्सा air से गया वो कहलाया leakage flux क्योंकि वो दूसरी winding तक पहुचा ही नहीं यहां से चला तो सही इस winding से लेकिन दूसरी winding तक नहीं पहुचा यानि लीक कर गया और जो flux कोर में रहा वो दूसरी winding तक भी पहुचा जादतर flux वही था वो था mutual flux इसलिए total flux का maximum part क्या होता है mutual flux leakage flux छोटा सा part होता है चमका सब लोग को अब देखवा आप लोग क्या कह रहे हूँ यहां पे कि leakage EMF lags, leakage flux and current by 90 degree leakage flux से भी 90 degree lagging है और current से भी 90 degree lagging है ठीक है जी मज़ा आया न सब लोग को explanation सुनगे पूरा feel आया कि नहीं आया बताओ और यह जो leakage EMF एबिटा, it is proportional to current leakage EMF is proportional to current अब क्या सर? अब दो चीज़े सोचो, एक तो current के proportional है एक उससे 90 degree lag कर रहा है तो आप यह नहीं लिख सकते है, minus j i minus j बता रहा है, minus 90 degree यानि 90 degree lagging और i बता रहा है कि i के proportional है तो आप इसको ऐसे लिख दो ना Excel क्या है, proportionality constant जिसका हम कहते है, leakage reactance तो leakage reactance जैसी ना कोई term होती नहीं है, मतलब ऐसी कोई reactance होती नहीं है लेकिन क्या होता है, leakage flux होता है तो leakage flux को कैसे आप शो कर दे रहे हो by means of our leakage reactance आप ऐसा सोचो एक leakage flux बना जो flux air से गुजरा उसके कारण एक EMF बना उस EMF को मैंने कैसे शो कर दिया by the drop across our reactance तो हुआ क्या, leakage flux आया जिससे leakage EMF आया it is represented as drop across excel सिर्फ इसको दिखाने का तरीका है जैसे core losses के लिए आपने resistance दिखाया था ना ऐसे ही leakage के लिए आपने क्या दिखाया? reactance तो जैसे core loss वाला resistance hypothetical था वास्तविक नहीं था ऐसे ही ये भी वास्तविक नहीं है बात चमक गई अच्छे से बताओ मुझे जल्दी से बोलो हैं जी? बताओ फटा फट से चलो अब leakage flux के साथ आप लोग का जो impedance है ना सिरीज इंपिदेंस जो आया प्राइमरी साइड पे हो गया आर वन प्लस जे एक्स वन ठीक है? और secondary साइड पे हो गया देखो बनाने को तो हम इसका भी फेजर बना सकते हैं बड़ ऐसस जरूरी नहीं है है ना बे मतलब का complicated होगा unnecessary detailing वाली बात है अगर आप मेरा comprehensive course देखोगे वहाँ मैंने बनाया होगा ठीक है? बट यार इसमें सारी चीज़े एकदम comprehensive के बराबर नहीं कर सकता ना मैं? वरना तो फिर ये course ही देड़ सो गंटे ले जाएगा अब यहाँ पे आप क्या करोगे? अगर प्राइमरी पे refer करना है तो आप secondary वाली impedance को प्राइमरी पे ले आईए और अगर आपको secondary पे refer करना है तो आप secondary पे प्राइमरी वाली impedance को ले जाएए ठीक है? चल्द तो देखो अभी तक मैंने जितना भी पढ़ाया पहले इस पे question कराता हूँ फिर मैं ideal transformer की बात करता हूँ equivalent resistance और reactance तो हो गया ना हमारा चलो यह देखना a 200 by 100 volt 50 hertz transformer is to be excited at 40 hertz from the 100 volt side for the exciting current to remain the same the applied voltage should be देखो exciting current वैसे तो I0 की बात करता है exciting current का मतलब क्या होता? it refers to I0 but no mention of core loss core loss के बारे में कोई बात नहीं की गई है तो आप IW को ignore कर दीजिए तो आपका ही जो I0 है ना यही Iμ के बराबर हो जाएगा ठीक है? यही आपका Iμ हो जाएगा बताओ क्या आ रहे है? बताओ क्या आ रहे है? यह जो N into Iμ है reluctance तो बदलेगा नहीं ठीक है? और number of turns भी मैंने नहीं बदले तो current proportional to V by F आ गया अब इसका क्या मतलब है? अगर Iμ सेम है तो V by F must be same अब यह बोल रहा है 100 volt वाली side पे कितनी voltage लगाएं? पहले 100 volt थी 50 hertz पे अब कितनी voltage लगाएं? जब 40 hertz है तो that will be 80 volt it will be 80 volt D ठीक है? तो कितनी voltage लगानी पड़ेगी? 80 volt चलो अगला देखो A 2000 by 200 volt 50 hertz single phase transformer has an exciting current of 0.5 यह I0 है core loss of 600 when the HV side is energized by rated voltage and frequency the magnetizing current is करिये कितनी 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 क कर दो कर दो बदो कर दो आयाए और हुआ बन्यार गोर। बताओ भई आया DR है देख लें एक बार देखो exciting current I0 दे रखा है 0.5 अब जो core loss होता है वो IW वाली power होती है IW वाली power यानि voltage into IW अब ये कौन सी side पे बात कर रहा है बिटा HV side पे 600 इक्वल टू 2000 into IW तो IW यहां से आ गया 0.3 अब ये जो I0 होता है ये दो perpendicular current से बनता है ना भई फेजर में perpendicular currents को आप कैसे add करते हो IW square प्लस I mu square तो दोनों side अगर square कर लो 0.5 square is I mu square plus 0.3 square तो यहां से I mu आ जाएगा 0.4 ampere ठीक है तो answer will be D 0.4 ampere चलो अगला देखो primary's 220 volt side of a 220 by 650 hertz transformer is connected to 110 volt 60 hertz what is the secondary output voltage चलो 220 volt transformer की primary पे आपने 110 volt लगाया है तो कितना output voltage आपको मिलने वाला है come on everyone फड़ा फड़ से answer कीजिए कितना output voltage मिलेगा बहुत easy question है B B चली answer is B देखो क्या होता है V2 by V1 will be equal to N2 by N1 ये frequency पे dependent नहीं है बिटा this is irrespective of source frequency आप source पे कितना भी frequency लगाये ये relation आपका same रहने वाला है तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले तो ratio था 6 by 220 अब जब आपने voltage लगाई 110 तो कितना आएगा तो it will be 3 volt समझ में आ गई बात ये जो ratio होता है ना ये frequency पे dependent नहीं होता लेकिन हाँ अगर DC supply लगाते तो फिर बिटा आपका output पे 0 ही आता transformer DC को नहीं transform कर पाता ये मस सोचना directly as it is आपकी जो DC है ना वो DC as it is आपकी transform होके secondary पे चली जाएगी नहीं it will not go to secondary चलो अगला देखो जरा a single phase transformer is designed to operate at 240 by 120 volt 50 hertz calculate the secondary no load voltage and its frequency if HV is connected to देखो same concept पे बेज जिसके बारे में अभी बात कर रहा था फटा फट से answer बताओ सभी लो अब पिछला question देखने के बाद इसका answer तो आना चाहिए भई voltage regulation के question circuit बना के कराना क्यों voltage regulation में तो direct formula लगेगा rpu cos 5 plus xpu sin 5 अरे भाई ये तीन question है ABC नहीं बताना है अरे बताओ हद कर रहे हूँ देखो सबसे पहले a part जब आपने 240 volt लगाया 40 hertz पे तो 240 बाई स्वरी secondary voltage है ratio क्या है देखो ये जो आपको voltage rating दे रखी होती है ये turns ratio देने के लिए दे रखी होती है ये है half ठीक है जी अब यहाँ पे V2 by V1 will be equal to half तो V2 will be 120 volt और secondary पे वही frequency पहुँचती है जो primary पे लगी होती है that is 40 hertz अब आपने बिटा अगली बार 120 volt लगाया 50 hertz पे तो 120 by 2 यानि 60 volt और frequency वही पहुचेगी जो input पे लगी है तीसरे में आपने DC लगाया तो DC पे कोई induction नहीं होगा V2 will be 0 ये बात clear हो गई? चलो एक question और कर दो इसके बाद मैं आपको ideal transformer कराता हूँ चलो जिस question में ना समझा है राहूल आप तुरंद बोल देना बिटा उसमें मैं circuit बना के करा दूँँगा ठीक है? चलो ये करो active and reactive component of no load current की बात कर रहा है active component माने IW reactive component माने IμU active component माने जो active power दे रहा है, real power दे रहा है I0 का कौन सा part होता है जो real power देता है IW reactive component माने जो reactive power दे रहा है वो कौन होता है? IμU और no load current भी बताना है यानि तीनों चीज़े बतानी है IW, IμU और I0 क्रिशन चाही से पाइब बताना है झाल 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 आया भई आंसर देखो सबसे पहले क्या बोला है LV साइड को उपन रखा गया यानि कि सारा का सारा डेटा कहां पे है HV साइड पे है अब पावर दी गई है 100 वाट तो नो लोड पे जो पावर होती है That is core loss Core loss से हम IW निकाल सकते है 100 वाट डिवाइड बाई 445 बाई 22 एमपीर और यह जो IW होता है इस फेजर डाइग्राम से अगर देखो तो यह I0 का कोसाइन कंपोनेंट है अब नो लोड पावर फेक्टर तो दिया है ना 0.2 लैग यानि cos I0 तो I0 is IW डिवाइड बाई कोस पाई नोट पाँच बाई 22 दिवाइड बाई 0.2 तो 25 बाई 22 और जैसे अभी निकाला था ना Iμू देखो I0 का स्क्वाइर माइनस IW का स्क्वाइर 25 और 5 तो 625 यह आ जाएगा ठीक है कितना कितना आ रहा है चलो मैं चेक भी कर लेता हूँ 1.113 आ रहा है यह I0 यह आ रहा है 0.227 1.1363 ठीक है यही बन रहा है बताओ यही आ रहा है बई चलो अब आइडियल ट्रांसफॉर्मर पे आते हैं बिटा देखो ट्रांसफॉर्मर के अंदर ना दो में चीजे होती है एक तो उसका कूर और दूसरी उसकी वाइंडिंग तो एक आइडियल ट्रांसफॉर्मर वो है जिसका कूर भी आइडियल हो और जिसकी वाइंडिंग भी आइडियल हो तो कूर आइडियल होने का मतलब यह होता है कि ट्रांसफॉर्मर की पर्मियबिलिटी इन्फाइनाइट हो जाए अगर mu r tend to infinity करता है तो reluctance of core will tend to 0 it will tend to 0 ठीक है iron loss उसका 0 हो जाए यानि कि कोई भी core के अंदर ना तो hysteresis loss और ना ही addy current loss no hysteresis और addy current loss ठीक है transformer winding का resistance 0 हो जाए फिर leakage आपका 0 हो जाए यानि coefficient of coupling आपका 1 हो जाए और magnetization curve linear हो जाए यानि यहाँ पे ना तो saturation और ना ही hysteresis समझ गए जैसे paramagnetic का होता है मैंने बताया भी था ना material वाली class में कि जब आप above curie point चले जाते हो तो ferromagnetic para बन जाता है लेकिन मैं यह नहीं कह रहा पैरा बन जाए मैं सिर्फ कह रहा हूँ ferromagnetic material में जो non-ideality आ रही है that is saturation और hysteresis वो ना हो ठीक है permeability तो high रहे लेकिन उसकी non-ideality चली जाए जो की practically हो नहीं सकता अगर एक ferromagnetic लोग है तो भाईया saturation और hysteresis तो आना ही आना है कैसे गायब हो जाएगा ठीक है अब देखो भाई अब देखो ideal transformer के अंदर क्या चीज़ें हमको पता होनी चीए देखो एक ideal transformer अगर आप बनाते हो ठीक है इस type से दिखाओगे अब यहाँ पर voltage V1 यहाँ पर voltage V2 ठीक है यहाँ पर current I1 और यहाँ पर I2 तो देखो सबसे पहली चीज़ voltage polarity मैंने dot वाले में बताया था voltage polarity ठीक है फर्स लेक्चर में on dotted terminal अगर प्राइमरी में dot पे supply का positive लगा है तो load में भी dot पे positive terminal ही आएगा यह बात तो मानते हैं सभी लोग voltage polarity dot पे दोनों तरफ सेम होगी और current में condition क्या होती है बिटा कि current enters dot on one side and leaves dot leaves dot on other side ठीक है बई current एक dot में enter करता है एक में leave करता है अच्छा आपको मैं एक चीज़ और बताऊं बिटा यह जो core की आपकी reluctance zero हुई है आप यह जानते हो ना n into i mu is flux into reluctance तो क्योंकि reluctance zero है तो i mu is also zero यानि कि एक ideal transformer में flux बनाने के लिए supply से कोई current draw करने की जरूरत नहीं पड़ती even without drawing any current आपकी magnetic field बन सकती है अब आप खुदी समझ सकते हैं यह चीज़ कितनी गलत है मतलब बिना current के magnetic field की बात कर रहे हैं ऐसा सिर्फ ideally हो सकता है और practical life में ideal situation नहीं exist करती है तो practically तो ऐसा नहीं होता लेकिन ideally हम क्या कह देते हैं भाई कि अगर आपका एक ideal transformer है तो बिना किसी current के भी flux बनाएगा अब आप समझिएगा एक तो पहला relation होता है voltage का V2 by V1 is N2 by N1 इसके बारे में मैंने कल आपको बताया भी था voltage per turn is same on both sides correct पहला relation यह होता है दूसरा पता है क्या होता है? दूसरा होता है MMF balancing MMF balancing क्या कहता है? कि भाईया जब किसी MMF या current की जरुवत ही नहीं है flux बनाने के लिए यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं? No MMF is required to produce flux in ideal transformer कोई MMF चाहिए ही नहीं एक ideal transformer में flux बनाने के लिए तो इसका मतलब primary और secondary का MMF बराबर होगा यहाँ पे दोनों MMF cancel कर देते हैं एक दूसरे को बोथ MMF cancel each other ठीक है? यह बात चमकी? तो N1 I1 equal to N2 I2 एक होता है पिटा power balancing यहाँ पे कोई loss तो है नहीं power balancing, power conservation कुछ भी कह सकते हो तो आप यह कहते हो complex power in primary is same as complex in secondary तो V1 I1 conjugate is V2 I2 conjugate आप चाहो तो real और reactive अलग-अलग balance कर लो complex power अगर equal हैं तो उसका real part और imaginary part दोनों equal होंगे ना तो ideal transformer में यह सारी conditions आपके true होती है बात समझ में आ गई? voltage का ratio, terms ratio के बराबर होता है current का ratio उल्टा आता है V1 by V2 is N1 by N2 is equal to I2 by I1 apparent power या complex power दोनों तरफ बराबर होती है यानि दोनों की real power और दोनों की reactive power बराबर होगी कहने का मतलब यह हुआ secondary पे load जितनी real power मांगेगा supply से primary में उतनी ही real power आएगी secondary पे load जितनी reactive power मांगेगा primary पे source से उतनी ही reactive power आएगी तो जो भी load की demand होगी real और reactive power उतनी ही power source से primary के अंदर enter करती है अब आती है बात भी impedance transformation की अब impedance कैसे transform करते हैं मानलो secondary पे impedance है z2 which is v2 by i2 v2 को आप कैसे लिख सकते हो n2 by n1 into v1 और i2 को कैसे लिख सकते हो ultra ratio होता है n1 by n2 into i1 तो यह क्या हो गया n2 by n1 square into v1 by i1 तो अगर मैं आप से कहता हूं v1 by i1 कितना होगा यानि अगर primary से देखें तो voltage और current का ratio कितना होगा that is this तो this is secondary impedance referred to primary तो जब बेटा आप एक impedance को refer करते हो एक side से दूसरी side जब आप secondary से primary जा रहे हो तो नीचे में क्या रखोगे secondary और उपर में जहां पे आप जा रहे हो that is primary है ना जैसे मान लो अगर मैं बैंगलोर से डेली ट्रेवल करूँगा तो डेली मेरा destination है वो numerator में आएगा बैंगलोर जहां से मैं चला हूँ वो मेरा denominator में आएगा बात समझ में आ गई तो destination by source आप कहां से चलके कहां पे पहुँच रहे हो इस चीज का ratio लोगे और उसका square कर दोगे that will give you the impedance referred तो ऐसे ही similarly अगर आप primary से secondary जाते primary से secondary जाते तो secondary वाला उपर आता primary वाला नीचे आता ठीक है सही है ना ऐसे आ जाता clear हो गई बात impedance transformation कैसे एक impedance को एक तरफ से दूसरी तरफ ले जाते है जिस तरफ जा रहे हो उसके turns का square उपर आएगा और जहां से जा रहे हो उसके turns का square denominator में आएगा ठीक है तो net mmf 0 है यह तो मैंने बताई दिया n1 i1 equal to n2 i2 ठीक है अब आजाओ भई 3 winding transformer पे 3 winding transformer में क्या होता है ना हमारे core पे ना 2 की जगे 3 winding लपेटी जाती है देखो कैसे देखो जैसे प्राइमरी winding आ गई यह secondary winding आ गई भी आपकी अब आपने क्या किया ना आपने एक तीसरी winding और लपेट दी मानलो ऐसे ठीक है जी अब मानलो आपको इसमें dot place करना है तीनों winding में तो आपने सबसे पहले क्या किया प्राइमरी में एक dot लिया जहां से current entering था अब इसका अगर आप flux बनाओगे प्राइमरी का अगर आप flux बनाओगे मेरे बच्चो तो कैसा बनेगा clockwise clockwise बनेगा न इधर से उपर जाते हुए राइट डाउन लेफ्ट अब आप क्या करोगे अब आप secondary और tertiary का flux इससे opposite मानोगे तो secondary का flux ऐसे आपने उपर माना इससे opposite और tertiary का flux आपने ऐसे right में माना इसको oppose करते वे अब secondary का flux अगर उपर की तरफ है तो secondary का current किधर जाएगा भई right में जाएगा ऐसे तो जिस terminal से निकल रहा है उस पर dot लगा लीजिए tertiary का flux आपने right में दिखाया है तो आपका जो right में arrow है वो कैसे आएगा देखो right में arrow ऐसे आएगा जब आपकी उंगलियां नीचे की तरफ आएगी right में arrow तो तब ही आएगा ना जब आपकी उंगलियां नीचे की तरफ आएगी ऐसे तो यहाँ पर dot आगया ठीक है अब यहाँ पर देखो तीन voltages होती है primary पर voltage होती है V1 secondary पर होती है V2 और इसका current I2 और tertiary पर होती है V3 current I3 अब यह 3 winding transformer की पता है जरूरत क्या पढ़ती है देखो जब एक substation होता है substation का काम क्या होता है ना voltage को step down करके power system में आगे बढ़ा देना तो एक तो वो voltage को step down करके load को supply कर रहा है लेकिन substation में भी तो खुद की machine हैं substation में खुद के light पंके AC सब है उनको वो भी चलाना है तो वो क्या करते हैं transformer पे एक तीसरी winding बांध लेते हैं जो कि उन्हें 220 वोल्ट या 415 वोल्ट दे पाए जिससे वो अपनी appliances चला ले तो तीसरी winding होती है tertiary तो देखो यहाँ पे करता धरता primary ही है power secondary को चाहिए हो या power tertiary को चाहिए हो देने वाला एक ही है primary देने वाला एक ही है आपका primary अब यहाँ पे बिटा आपके तीनों winding same core पे है all three winding on same core इस कारण से voltage per turn तीनों का same होगा ठीक है और अगर mmf balance करोगे तो primary के mmf को cancel करने वाले कौन है secondary और tertiary तो इसलिए primary का mmf इन दोनों के mmf के sum के बराबर होगा बात समझ में आ गई तो देखो यहाँ पे primary की dot में current enter कर रहा है और secondary और tertiary की dot से leave कर रहा है secondary और tertiary की dot से leave कर रहा है दे तो रहाँ बिटा daily pdf और कैसे दूँ बताओ तुम बता तो कैसे आए घर पे courier करा दें के print निकाल के बताओ यहाँ तक clear है थ्री वाइंडिंग में क्या होगा अल थ्री वाइंडिंग सेम कोर पे है तो voltage per turn सेम रहेगा और primary का जो mmf है उसे अपोस कर रहे है secondary और tertiary इसलिए primary का mmf equal to sum of secondary and tertiary अब ज़रा question देखते है assume the transformer in the figure to be ideal secondary is connected to a load of 5 angle 30 primary और secondary की impedance उनके power factor, real power और secondary की voltage बतानी है यहाँ primary में turns दिखा रखे है 150, secondary में 75 करो जड़ा, फटावट बनाओ इसको नहीं मिलती pdf, मिलती है बिटा, टेलिग्राम पे जाके चेक तो करो primary supply voltage 200, primary supply voltage 200 देखो सबसे पहले अगर मुझे secondary की voltage चाहिए तो primary की 200 है, इन्टू एन्टू बाई एन्टू बाई एन्वन 100 वोल्ट, ठीक है, यह आ गई, और क्या पूचा है, करेंट पूचा है, अब i2 का जो current होगा, क्योंकि impedance secondary पे है, 100 वोल्ट डिवाइड़ बाई 5 एंगल 30, तो दाट इस 20 एंगल, माइनस 30 डिगरी, और अगर i1 निकालोगे, तो इट विल बी एन्टू बाई एन्वन इन्टू आई टू, एन्टू बाई एन्वन क्या होगा, 75 बाई 150, यह आ गया, पावर फेक्टर दोनों का ही कॉस 30 होगा, बाई, 0.866 lagging, क्योंकि करेंट lag कर रहा है बाई 30 डिगरी, रियल पावर भी दोनों की सेम होगी, किधर से भी निकालो जैसे, प्राइमरी से निकालोगे दागर, 200 इंटू 10 इंटू कॉस 30, तो यह हो जाएगा, 1000, 1732 वाट, ठीक है, यह, क्योंकि पावर भी दोनों तरफ सेम रहती है, पावर फेक्टर भी सेम रहता है, बस क्या चेंज होता है, वोल्टेज, करेंट और इंपीडेंस, चलो अगला देखो, फॉर दा सिस्टम शोन इन दा फिगर बिलो, दा रिलेशन ओफ करेंट आई, विद रिस्पेक्ट वोल्टेज वी एबी, जो आई करेंट है, वो वी एबी से कैसे रिलेटेड है, वी एबी का मतलब है, देखो, ये वोल्टेज, एबी का मतलब होता है, ए पॉजिटिव, बी नेगेटिव, चलो बताओ जरा फटा-फट से, क्या आ रहे हैं, सी आ रहे हैं, देखें, देखो, ये वी एबी है, वन इस टू वन के हिसाब से, डॉट पे पॉजिटिव तो डॉट पे पॉजिटिव, ये भी वी एबी आया, इंडक्तर में करेंट जब पॉजिटिव से नेगेटिव जाता है, तो आ येल, लैग्स वी एबी, बाइ 90 डिग्री, लेकिन ये जो आई दिखा रखा है भाई, ये तो माइनस आ येल है, देखो, ये अगर आपका वी एबी है, तो जो इंडक्तर का करेंट है, पैसिव वाला साइन कर्वेंशन लेते हैं, हमेशा प्लस से माइनस, तो ये आई येल है, लेकिन आई जो है इसका नेगेटिव है बिटा, आई अगर इसका नेगेटिव है, तो ये वी एबी से 90 डिग्री लीड कर रहा है, आप लोगों ने सीधा इंडक्तर देखा, आंसर लगा दिया, आपने डॉट देखा ही नहीं, तो आंसर इस बी, हो गया सबका गलत, क्लियर हुआ, बी क्यों हुआ, डॉट उल्टे लगे है न, अगर डॉट इधर लगा होता न, तो आपका आंसर सही था, 90 डिग्री लग, लेकिन डॉट उसने नीचे की तरफ लगाया, बात समझ में आ गई, इंडुक्तर का करेंट 90 डिग्री लग तब करता है, जब आप करेंट प्लस से माइनस टर्मिनल ले, अगर माइनस से प्लस यानि करेंट उल्टा लोगे, तो लग की जगे लीड करेगा, यह देखो जरा, एन आइडियल ट्रांस्फॉर्मर है, जिसमें A से B तक 600 हैं और B से C तक 400, तो इसलिए बोल रहा है, A से C तक 1000 है, ट्रांस्फॉर्मर सप्लाइज अ रजिस्टर बिट्वीन A और C, विच द्रॉस 10 किलोवाट, और लोड अफ 200 एंगल 45 बिट्वीन A और B, इफ प्राइमरी वोल्टेज इस 2 किलो वोल्ट, फाइंड प्राइमरी करेंट, पहले इसका डाइग्राम बनाओ भई, पहले आप सभी लोग इसका डाइग्राम बनाएंगे, कराइमरी कराइंआगे, पहले लोगविए्ट याराम पाइग्राम बनाएंग़ कल फ्राइमरी का दीदारा हैं अबनाएंगे, विच दोल्ट पहले हैं प्र29 एशराई प्रामीन Aंगे, एárम झाप अग्सनों किलोग एंभ बनाएंगल South Englishtalk... कि आ रहे हैं देखें देखो पहले डाइग्राम बना लेते हैं प्राइमरी में मेरे पास 200 टर्न है और सेकेंडरी में मेरे पास 1000 टर्न्स है जिसमें की B पे मैंने एक टैपिंग कर रखी है 600 टर्न्स पे और इसके बीच में मैंने एक लोड लगा रखा है 200 एंगल 45 का और A और C के बीच में मैंने एक रजिस्चर लगाया है भई जो के 10 किलो वाट पावर ले रहा है तो रजिस्टेंस की वैल्यू नहीं दिया उसकी पावर दे रखी है यहाँ पे 2 केवी लगाया है मैंने तो सेकेंडरी साइट बिटा टोटल वोल्टेज 10 केवी आ जाएगी जिसमें 600 टर्न्स के एक्रॉस 6 केवी आएगी और टोटल वोल्टेज होगी 10 केवी समझ रहे हूँ टर्न्स रेशो से निकाल लो न सीधे सीधे अब अगर मैं इस लोड की पावर निकालना चाहूँ पता है मैं पावर से क्यों करता हूँ क्योंकि पावर दोनों तरफ सेम रहती है तो मैं कहता हूँ एस लोड 6,000 स्क्वाइर बाई Z कॉन्जूगेट यह फॉर्मूला याद रखना यार V स्क्वाइर बाई Z कॉन्जूगेट यह मैंने नेटवर्क में डेराइव भी कराया है AC अनालिसेज में कि एक अगर इंपिदेंस दे रखे है उसकी पावर I स्क्वाइर इंटू Z हो सकती है या फिर V स्क्वाइर बाई Z कॉन्जूगेट हो सकती है ठीक है तो 600 से 18,000 6,000 और 3 नहीं है एंगल 45 डिगरी तो टोटल पावर कितनी हो गई देखो रजिस्टेंस तो 10 किलो वाट ले रहा है ये 180 किलो वाट है अब प्राइमरी से भी इतनी ही पावर आ रही होगी बिटा 2 कवी पावर कंजर्वेशन कर लो ना प्राइमरी से जो पावर आएगी वो इतनी ही आएगी ठीक है तो यहां से आईपी निकाल सकते हो देको 10 प्लस 180 एंगल 45 ठीक है अब डिवाइड़ बाई 2000 और आप मौड ले ले ना आप मौड ले लो तो यहार है 93.6 जो भी complex value आ रहे है ना उसका मौड ले लो तो आंसर विल भी समझ में आया नहीं तो आप पहले ही मौड ले लो राइट हैंड साइड का पहले ही मौड ले लो और यहां V into I लिख दो conjugate की जरुवत ही नहीं पड़ेगी मौड लेती चलो अगला देखो एन आइडियल ट्रांसफॉर्मर हैस थ्री वाइंडिंग 100 टर्न्स ओन दे प्राइमरी 160 ओन दे सेकेंडरी एंड 60 इन दे टर्शरी ठीक है प्राइमरी फीड्स 10 अम्पीर तो अ प्योरली रजिस्टिव लोड कैपासिटिव लोड ओन टर्शरी टेक्स 20 अम्पीर फाइंड प्राइमरी करेंट और पावर फेक्टर करिए जरा प्राइमरी करेंट और पावर फेक्टर मुझको चाहिए प्राइमरी करेंट लोड़ ओना प्राइमरी करेंट लोड़ लोड़ करेंट क्या आ रहा है वही आमसर देखो यहाँ पर पता है क्या किया करो हमेशा यहाँ पर न सबसे पहले वोल्टेज को रेफरेंस मान लिया करो तो हर जगे वोल्टेज का एंगल सेम ही बनेगा अब मुझे वोल्टेज के बारे में तो कोई इंफोर्मेशन नहीं है ना पावर दे रखी तो मेरे को क्या करना पड़ेगा MMF बैलेंसिंग तो मैं क्या कहता हूँ N1 I1 is N2 I2 प्लस N3 I3 समझना ध्यान से 100 टर्न्स है प्राइमरी में सेकेंडरी में 160 टर्न्स है सेकेंडरी 10 एंपियर दे रही है रजिस्टिव लोड को रजिस्टिव लोड को देने का मतलब है एंगल 0 तर्शरी में 60 टर्न्स है और वो 20 एंपियर दे रही है कैपासिटिव लोड को क्या पैस्टिव लोड का जो करेंट होता है वो 90 डिग्री लीड करता है तो अगर आप 100 से डिवाइड कर दें तो 16 प्लस J 12 इसको अगर आप पोलर फॉर्म में कनवर्ट करोगे न 256 400 हो जाएगा तो यह हो गया और 10 inverse 3 by 4 यानि 36.86 तो पावर फेक्टर क्या हो गया वोल्टेज का तो 0 है एंगल करेंट का 36.86 है तो करेंट का एंगल जादा आ रहा है न वोल्टेज से इसलिए लीडिंग तो 20 ampere 0.8 लीडिंग से ठीक है क्लियर हुआ क्योंकि यहां करेंट्स बता रखे हैं पूछा गया है और टर्म्स दे रखें इसलिए किसका यूज किया MMF बैलेंसिंग का जहां पावर की बात हो रही थी वहां पावर कंजर्वेशन और जहां सिर्फ इंपिडेंस की टर्म्स में बात हो रही हो जैसे यह क्वेश्चन है यहां आप इंपिडेंस ट्रांसफॉर्म कर सकते हो तीक है जैसे यह क्वेश्चन है ना पावर ड्रॉन एट यूनिटी पावर फेक्टर तो यहां इंपिडेंस ट्रांसफॉर्म कर लो क्योंकि यहां आपको इंपिडेंस दिये 30 और 15 जैसे आप Z2 को प्राइमरी में लाओगे न तो 30 इंटू N1 बाई N2 का स्क्वायर समझ में आया तीनों मेथट लग जाते हैं इस टाइप से बिटा तर्शरी को प्राइमरी में लेके आओगे N1 बाई N3 का स्क्वायर अब ये क्योंकि वाइंडिंग के पैरलल थे न बिटा तो ये यहाँ आके भी वाइंडिंग के पैरलल ही लगेंगे सेकेंडरी और टर्शरी के जो रजिस्टेंस है वो अपनी अपनी वाइंडिंग के पैरलल है तो यहाँ आके भी पैरललल ही आएंगे अब 480 parallel 60 is 480 by 9 और power is 16 square by resistance voltage 16 दे रखी है 30 तो ये बचा यहाँ पे 16 से 30 पे गया 30 से 0.3 4.8 वाट ये आ गया तो इस टाइप से आप लोग solve कर सकते हो तो आपको तीनों method पता होने चाहिए impedance transformation mmf balancing और power conservation ये तीन method होते है ideal transformer या 3 winding transformer को solve करने के ठीक है भई? चलो तो आज जो आप ideal transformer के question बना ले न भई और कल हम लोग equivalent circuit और इसके अलावा testing of a transformer discuss करेंगे अब देखो कोई भी बच्चा जो 2024 की तैयारी कर रहा है golden opportunity है you can save up to 50% 12 months पे आपको 3 months extra मिल रहे है और prices भी drop कर दिये गए है तो 12 months का subscription actually 15 months के लिए मिल रहा है with a price of 27,486 15 का 18 months मिल रहा है at a price of 30,799 iconic में भी same offer है at minimum prices आपको बस क्या करना है फटा फटा अनकैडमी आप पे जाके join करना है and you have to use the code अंकेट ESE और gate 2023 जैसे की 3 months अवे है तो आप iconic subscription ले सकते हो जहां आप per month pay करके अपना iconic subscription में तैयारी कर सकते हो यहां आपको mentorship मिल जाएगी अलग से test series मिल जाएगी सारे doubts answer कर दिये जाएगे सारी चीजे होंगी और यहां हमारा rank improvement batch भी चल रहा है जिसमें आपको बहुत सारे question प्रेक्टिस कराए जा रहे है और जो बच्चे test series लेना चाहते हैं बिटा उनके लिए 4 महीने की test series launch कर दी गई है जिसमें 60 से ज़्यादा test है हर branch में doubt solve किये जा रहे है test का detailed report दिया जा रहा है और इस पे भी आपको 10% off मिल जाएगा if you use the code अंकित ESE ESE का non-tech हाँ ESE का non-tech भी available है बिटा और यह मेरी special classes का link है बिटा यहाँ पे न मैंने machine की पूरी PS भीमरा लगवा रखी है तो अगर आपको machine के और question practice करने है इस link पे जाके electrical machine का folder आप check करना उसमें मिल जाएगा और अगर unacademy join करते हूँ तो plus और iconic दो choices है दोनों में ही top teachers है app पे study material है, test series है iconic वाले बच्चों को अगर नए question में doubt आता है तो video solution मिलेगा घर पे books deliver कराई जाएंगी one to one mentorship मिलेगी strategy और study plan बनवाय जाएगा और open house session में you can interact via audio और हमने compete feature live कर दिया है बिटा जहां पे आप live compete कर सकते हैं अपने friends के साथ, अपने peers के साथ और देख सकते हैं अपनी तैयारी का level जिससे आपको test देने में मज़ा भी आएगा you are definitely going to enjoy ये एक fun activity बन जाएगा rather than a burden किया test भी देना पड़ेगा आपको मज़ा आने वाला है और आप जब unacademy join करते हैं आप plan decide करेंगे, duration decide करेंगे और payment के time पे code लगा देंगे अंकित ESE और यहाँ पे देखिए बिटा हमने जब electrical gate 22 के result देखोगे तो top 10 में 6 ranker हमने produce किये हैं आप भी इन में से एक हो सकते हो आपको बस unacademy join करना है using अंकित ESE और financial issue है तो EMI पे ले सकते हो जहाँ पे कोई interest देना नहीं पड़ेगा 2 गंटे में EMI अप्रूव होती है सिर्फ आधार card, pan card है and you can repay it in a flexible amount of time 24 वाले बच्चों के लिए नया batch आदिते सर स्टार्ट कर रहे हैं शाम 6 बजे from 24th of November इसमें analog से स्टार्ट होगा which is one of the very basic subject तो आप लोग काफी enjoy करेंगे तो फटा-फट इस batch का हिस्सा बन सकते हैं 23 वालों के लिए R.I.B. चल रहा है जिसमें maths ले रहे हैं पल्लव सर शंकर सर नेटवर्क ले रहे हैं और इसमें मैं machine का revision करा रहा हूँ along with lots of questions at 9.30 a.m. डेली ठीक है और EC वाले बच्चों के लिए maths नेटवर्क और EDC चल रहा है भाई और ये मेरा टेलिग्राम चैनल है बिटा आपको यहाँ पे PDF मिल जाएगी तो आप लोग फटा-फट से इस टेलिग्राम चैनल को join कर सकते हो और immediately after the session आपको PDF अवेलेबल करा दी जाएगी और community पे भी आप रह सकते हो क्योंकि यहाँ पे मेरा बहुत सारा study material है analog के पूरे material है control system का material है तो आपकाडमी आप के home page पे जाना community में discover पे वहाँ मैं मिल जाऊंगा और सारे PDF भी मिल जाएंगे so thank you everyone, thanks a lot बच्चों अब हम लोग कल मिलेंगे और आज शाम साड़े साथ बजे आप लोग के लिए एक बहुत बड़ा announcement है तो सभी लोग आईएगा especially YouTube family के लिए announcement है definitely आप लोग काफी खुश हो जाओगे देखके तो शाम साड़े साथ बजे जरूर आना है let's crack it